जय हिंद दोस्तों, ये है Profit and Loss का थर्ड पार्ट। तो आइए यहाँ से बहुत ही ज़बरदस्त हम लोग सवाल करने जा रहे हैं जो आपके एग्जाम के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं यहाँ से। पानी को स्प्रिट में किस अनुपात में मिलाया जाए कि उसे लागत मूल्य पर बेचने पर सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ हो। बच्चों आप जानते हैं पानी जो होता है ना उसको स्प्रिट में मिलाना है, तो यहाँ पर लाभ हो रहा है कितना, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। तो बच्चों आप ध्यान दीजिएगा, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की जो फ्रैक्शन होती है बच्चों वो एक बटे छः, तो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बराबर होता है एक बटे छः भिन्न। तो बस आपका आंसर आ चुका है। तो यहाँ से पानी और अनुपात आपका स्प्रिट निकल चुका है, है ना। तो ये एक अनुपात हो जाएगा पानी और इसका छः अनुपात कितना हो जाएगा स्प्रिट, क्योंकि साफ साफ इसने बोला ना पानी को स्प्रिट में किस अनुपात में मिलाया जाए कि उसे लागत बेचने पर सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का क्या हो, फायदा हो। क्योंकि बच्चों जो पानी होता है ना उसका कोई मूल्य नहीं होता है, बशर्ते आप बिसलरी की बोतल ना खरीद करके उसमें मिलाने लगे, है ना। पानी का जो मूल्य है वो शून्य यानी जीरो कंसीडर किया जाता है, इसलिए मूल्य पर बेचने पर सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का बच्चों लाभ होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका आ चुका है, एक अनुपात कितना आएगा, छः आ जाएगा। देखिएगा, ये शुद्ध दूध के क्रय पर नमूना दूध बेचकर टेन परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए फिफ्टी के जी शुद्ध दूध में कितना पानी मिलाया जाए बच्चों। तो आप जानते हैं बच्चों, अभी मैंने आपसे डिस्कस किया जो पानी है उसका जो वैल्यू है, जो मूल्य है सवाल में कंसीडर किया जाता है जीरो रुपीज पर केजी, राइट है ना। अब आप यहाँ पर ध्यान देंगे, वही मैंने कहा कि बस पानी आप बिसलरी का यानी खरीद के नहीं आपको मिलाना है, राइट। पानी जो होना चाहिए वो मुफ्त वाला होना चाहिए, पहली बात। सवाल में ऐसा कुछ बोलेगा नहीं, लेकिन आपको ऐसा कंसीडर करके ऐसा मान करके चलना है। दूसरी बात, इन्होंने क्या कहा है, नमूना दूध पे टेन परसेंट का लाभ प्राप्त करना है। बच्चों अगर दस परसेंट का आप लाभ प्राप्त करना चाहते हो और दूध आप जितने में खरीदते हो उतने में ही आपको बेचना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, आपको टेन परसेंट ही बच्चों पानी मिलाना पड़ेगा बस, क्योंकि पानी मुफ्त मिलता है। तो बस आप दस परसेंट पानी मिला दीजिएगा तो बच्चों पचास के जी का दस परसेंट कितना होगा आप जानते हो, पाँच होता है। बस सवाल आपका सॉल्व हो चुका है, दो जीरो से दो जीरो कट गए, यानी कितना पानी मिलाना पड़ेगा बच्चों, पाँच के जी। क्यों? क्योंकि जो आप पानी मिला रहे हैं वही आपका लाभ है, वही आपका लाभ है। तो बस फिफ्टी के जी में टेन परसेंट अगर पानी मिलाएंगे तो बच्चों पाँच के जी पानी मिलाना पड़ेगा।
और यही आपका बच्चों लाभ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी इज द राइट हो जाएगा। आइए बच्चों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। और बच्चों थर्ड देखते हैं, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का आठ बटे पाँच गुना है तो लाभ प्रतिशत बताइए। बच्चों ध्यान दीजिएगा, दो बातें मेरी आप गणित में सदैव समझिएगा ध्यान से। इधर कभी भी किसी सवाल में अगर बच्चों ऐसा आ जाए तीन एक्स बराबर पाँच वाई, ऐसी कोई इक्वेशन आ जाए, तीन आदमी बराबर तीन औरतें हों, तीन एक्स बराबर पाँच वाई हो, सात एक्स बराबर पाँच वाई हो, कुछ भी हो, तो बच्चों एक्स का रेशियो इधर आता है फाइव और बच्चों वाई का रेशियो इधर आ जाएगा थ्री। ये पहली कंडीशन है जो पूरी मैथमेटिक्स में अप्लाई होती है। और दूसरा तरीका आप समझिएगा बच्चों, जैसे कभी लिखा हो, ध्यान दो, ए बी का, ए बी का तीन बटे पाँच है, ध्यान दो ये जो का शब्द बच्चों लिखा है ना, का शब्द लिखा है बी के बाद, तो जिस नंबर के बाद का लिखा होता है उसकी वैल्यू जो, उसका जो रेशियो होता है वो हर के स्थान पर लिखी गई संख्या के बराबर मान लो आप। और अब ए का मान कितना मान लो तीन। ये दूसरी बात है हमारी, ये बच्चों पूरी मैथमेटिक्स में अप्लाई होती हैं और मैं अभी इस Profit and Loss में भी अप्लाई करने वाला हूं। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा इस सवाल को। तो यहां पर अब देखो ध्यान से, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का आठ बटे पाँच गुना है, यहां लिखो एस पी, एस पी कितना है उसके सीपी का एट बाई कितना है फाइव। तो बस बच्चों समझ सकते हो, एक का शब्द यानी इंटू लगा है सीपी के बाद, तो बच्चों आप सीपी मान लो फाइव और एसपी मान लो बच्चों कितना एट। ये बहुत ही आसानी से सवाल को सॉल्व करा देगा। तो आप बताइए बच्चों, आपने खरीदा एक वस्तु को पाँच में और बेचा कितने में, आठ में, तो यहाँ से बच्चों प्रॉफिट कितने का हुआ, तीन का। तो बस सवाल आपका सॉल्व हो चुका है। प्रॉफिट परसेंट बराबर बच्चों क्या होता है, प्रॉफिट हुआ तीन का। आप जानते हो profit and loss always calculate किए जाते हैं किस पर, सीपी पर। बच्चों सीपी कितना है पाँच और गुणे कितना सौ। हालांकि आपको पता है एक बटे पाँच होता है बीस, तो तीन बटे पाँच होगा साठ। आप कैंसिल आउट करके यहाँ से निकाल लो, बीस तिया कितना बच्चों साठ परसेंट आपका क्या हो गया है, प्रॉफिट हो गया है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल हैं, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं, टाइप वाइज लेवल वाइज हर एक प्रकार के सवाल यहाँ पर मैं आपको कराने का प्रयास कर रहा हूँ। बस आप नोट्स बनाते रहिए और हमारे साथ सीखते रहिए बच्चों। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर हम बढ़ते हैं फोर्थ के। फोर्थ यहाँ पर देखेंगे, किसी वस्तु के बेचने पर बिक्री मूल्य के दो बटे तीन की हानि हुई हो तो वह हानि कितने परसेंट है। बच्चों आप इसे कैसे लिख सकते हैं, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, हानि यहाँ पर कॉमा या बराबर कुछ भी आप लगा सकते हो। चलो मैं यहाँ पर इक्वल का साइन लगा लेता हूँ। और विक्रय मूल्य के यानी एसपी के दो बटे तीन की हानि हुई। तो बच्चों आप इसे लिख सकते हैं हानि बराबर एसपी के दो बटे तीन, और मैंने अभी अभी आपसे डिस्कस किया है, यानी एसपी यहाँ पर थ्री रेशियो हो जाएगा और लॉस यहाँ पर हो जाएगा टू रेशियो। अब आपको बच्चों क्या बताना है कि हानि परसेंट कितनी हुई, तो आपको बताना है बच्चों लॉस परसेंटेज, हानि प्रतिशत। हानि प्रतिशत बराबर बच्चों कितना, हानि यहाँ पर कितना है टू। ऑलवेज बच्चों profit and Loss ऑलवेज किस पर होता है, सीपी पर। तो बेचा कितने में, तीन में, और तीन में जब उसने बेचा तो दो का लॉस हुआ, दो यूनिट का लॉस हुआ, तो खरीदा कितने में हुआ, यानी यहाँ से बच्चों सीपी कितनी आएगी, तीन दो कितना पाँच, राइट। तो ध्यान दो, एक बटे पाँच होता है बीस, तो बीस दूनी कितना हो जाएगा चालीस परसेंट बच्चों कितना होगा लॉस, या फिर आप इसको हंड्रेड से गुना भी कर सकते हो, तो बीस बार और बीस दूनी कितना होता है चालीस परसेंट, राइट बच्चों। बहुत ही सिंपल तरीके से आप कर सकते हो, इसमें कंफ्यूज मत होना। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि आपने एक वस्तु को तीन रुपए में बेचा तो आपको दो रुपए का नुकसान हुआ, तो आपने उसे खरीदा कितने में था, तीन से ज़्यादा में खरीदा होगा। कितना ज़्यादा में खरीदा होगा, जितना आपका लॉस हुआ। तो खरीदा था तीन प्लस दो में, इसीलिए लॉस परसेंट आया फोर्टी परसेंट। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं फिफ्थ। यदि लागत मूल्य विक्रय मूल्य का पंचानवे प्रतिशत हो तो उसके आधार पर लाभ परसेंट बताइए। बच्चों वही काम करना है आपको और कुछ भी नहीं करना है। लागत मूल्य मतलब सीपी, सीपी बराबर है विक्रय मूल्य का का यानी इंटू पंचानवे परसेंट। तो पंचानवे परसेंट का मतलब हुआ नाइन्टी फाइव पॉइंट हंड्रेड बच्चों। तो यहाँ से बच्चों एसपी हो गया हंड्रेड और सीपी हो गया नाइन्टी फाइव। तो अब आप बताइए यहाँ से बच्चों प्रॉफिट परसेंट कितना हो जाएगा। तो आपने खरीदा था 95 में, सेल किया 100 में, तो यहाँ से प्रॉफिट बच्चों कितना हो गया 5 का, 5 यूनिट प्रॉफिट हुआ। Profit and Loss किस पर होता है 95 पे बच्चों, इंटू कितना कर दो 100, तो 5 से कट जाएगा बच्चों कितनी बार 19 बार, 19 से इसको डिवाइड कर दो कितनी आएगा 5 बार 19 पंचे कितना होता है पंचानवे, और पाँच पाँच बटे उन्नीस बचा है। तो यहाँ पर आप टैली कर लो है ना, तो पाँच बचेगा और पाँच यानी पचास में जब उन्नीस का भाग दोगे दो बार जाएगा दो, और फिर ये कितनी बार ऑप्शन से आप टैकल कर सकते हैं, यानी फाइव पॉइंट कितना आएगा टू सिक्स परसेंटेज, राइट। सौ में आपने उन्नीस का भाग दिया तो पाँच दशमलव दो छः परसेंट आएगा। आइए बच्चों एक सवाल और लेते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त सवाल है, उसके बाद इस सेशन को हम वाइंड अप। ही ज़बरदस्त सवाल हम लोग देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। आइए देखते हैं क्या है। इन्होंने क्या बोला, किसी वस्तु को एक सौ चौवालीस रुपये में बेचने से उसके क्रय मूल्य के एक बटे सात के बराबर हानि होती है। यदि इसे एक सौ अड़सठ रुपये में बेचा जाए तो लाभ या हानि प्रतिशत बताइए। आप बच्चों देखेंगे ध्यान से, इस लाइन को आप पढ़ेंगे यहाँ से, एक सौ चौवालीस रुपये में बेचने से उसके क्रय मूल्य के एक बटे सात की हानि हुई। तो बच्चों हानि बराबर यहाँ पर कितना होगा, हानि बराबर कितना होगा, क्रय मूल्य के एक बटे सात की हानि हुई बच्चों। तो अब आप जानते हैं हानि हुई एक की और सीपी बच्चों कितना है सात। अब आप ध्यान देना यहाँ पर, यहाँ से एसपी कितना आएगा, सेलिंग प्राइस। क्यों? क्योंकि सेलिंग प्राइस दिया है एक सौ चौवालीस रुपये और अगर हम लोगों ने यहाँ से सेलिंग प्राइस का रेशियो निकाल लिया तो हम लोग मैचिंग करा सकते हैं एक सौ चौवालीस की। दूसरी बात, अगर हानि बराबर क्रय मूल्य का एक बटे सात है तो आपने कहा हानि एक रेशियो और क्रय मूल्य यानी सीपी सेवन रेशियो। आप ही मुझे बता दीजिए कि अगर एक आर्टिकल को आपने सात रुपये में खरीदा और जब आपने उसको बेचा तो एक की क्या हो गई, हानि हो गई, तो आपने बेचा कितने में होगा, यानी बच्चों सात से कम में बेचा होगा ना, तभी तो आपको एक रुपये की हानि हुई। तो यानी कि अब इसका एसपी कितना आएगा, सात में से घटा दो छः रेशियो। तो बस सवाल आपका बच्चों सॉल्व हो चुका है, चुका है। एसपी का रेशियो आया है छः रेशियो और वैल्यू कितनी है एक सौ चौवालीस। तो अब बच्चों आप लिख सकते हो छः रेशियो बराबर एक सौ चौवालीस रुपये। तो एक रेशियो बच्चों कितना आएगा, यहाँ से यहाँ से छः से काट दो, छः दूनी बारह, छः चौक चौबीस, एक रेशियो कितना आएगा चौबीस। अब बच्चों हमें प्रॉफिट या लॉस बताना है, क्योंकि हमें उसी आर्टिकल को एक सौ अड़सठ रुपये में बच्चों बेचना है। तो ये प्रॉफिट या लॉस बताने के लिए हमें सीपी पता होना चाहिए। तो सीपी बच्चों कितने रेशियो है, सीपी है सात रेशियो, यहाँ पर सात रेशियो, तो सीपी निकाल लो बच्चों। सीपी बराबर चौबीस गुणे सात कर दो तो कितना आ जाएगा वन सिक्सटी एट रुपये। इसका मतलब इस आर्टिकल का बच्चों सीपी यानी क्रय मूल्य कितना एक सौ अड़सठ रुपये। और यहाँ पर सवाल भी यही कह रहा है कि उसे एक सौ अड़सठ रुपये में ही बेचा जाए तो कितना प्रॉफिट या लॉस होगा। तो जब खरीदा भी एक सौ अड़सठ में गया और उसे बेचा भी एक सौ अड़सठ में जाए तो no profit no loss, no profit no loss, यानी आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा फर्स्ट।
ध्यान दीजिएगा बच्चों, एक बार फिर से मैं समझा देता हूं आपको। हानि क्रय मूल्य का एक बटे सात है, यानी लॉस हुआ वन रेशियो, सीपी यानी कॉस्ट प्राइस सेवन रेशियो, तो यहाँ से विक्रय मूल्य का छः रेशियो आया गया। ये विक्रय मूल्य एक सौ चवालीस दिया था, छः रेशियो बराबर एक सौ चवालीस, एक रेशियो बराबर आ गया बच्चों चौबीस रुपये। इसलिए सीपी होगा सात रेशियो, खरीदा था सात यूनिट में, तो चौबीस गुणे सात एक सौ अड़सठ रुपये, एक सौ अड़सठ रुपये में खरीदा गया। और सवाल बोल रहा है कि उसे वन सिक्सटी एट यानी एक सौ अड़सठ रुपये में बेचा जाएगा, तो बच्चों इस कंडीशन में नो प्रॉफिट नो लॉस होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों में शेयर भी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।